Subscribe कीजिए Golden Collection चैनल को, बेल आइकन के बटन को दबाएं कॉइन एंड करेंसी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों मैं हेमंत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने Golden Collection चैनल में। तो दोस्तों मेरे हाथ में आप देख सकते हैं PDF फाइल है। तो इस PDF फाइल में पाँच पैसे से लेकर दस रुपये तक जितने भी कॉमेमोरेटिव कॉइन्स बने हैं उसकी जानकारी दी है। कौन सा कॉइन कौन सी मिंट ने बनाया था, कौन कौन सी मिंट ने बनाया था, उस कॉइन का साइज़ क्या है, मेटल क्या है, सब जानकारी दी हुई है। और उस कॉइन में को कौन सी मिंट ने बनाया उसकी भी जानकारी दी है। तो कॉइन को हमेशा इंडिया में चार मिंट्स बनाती है, Bombay mint, Calcutta mint, Hyderabad mint और नोएडा मिंट। कॉमेमोरेटिव कॉइन्स की बात कर रहा हूँ। तो उस कॉइन का क्या मिंट मार्क है वो भी यहाँ पे हमने शो किया हुआ है। बॉम्बे मिंट का डायमंड इशू होता है, डायमंड मार्क होता है, कलकत्ता का कोई मिंट मार्क नहीं होता है, हैदराबाद का स्टार होता है और नोएडा का डॉट होता है। तो इसमें आपको हर कॉइन का सब बताया हुआ है कि एस्टिमेट वैल्यू क्या हो सकती है, उस कॉइन को कौन सी मिंट ने बनाया था। तो कलेक्टर्स के लिए बहुत ही अच्छी PDF फाइल है। कलेक्शन करने के लिए उनको पता चलेगा कौन कौन सा कॉइन अभी तक बना है और कौन से मिंट ने बनाया है और कौन सा कॉइन उनकी कलेक्शन में नहीं है। तो इस PDF फाइल की हेल्प से आप बहुत सारी जानकारी ले सकते हैं और आपको एस्टिमेट वैल्यू पता चल जाएगा अपने अपने कॉइन को किस रेट में बाय और सेल कर सकता हूँ। तो दोस्तों आज हम आपको कुछ दस रुपये के कॉमेमोरेटिव कॉइन्स की जानकारी देंगे। अपने कुछ कॉइन्स का कलेक्शन भी दिखाएंगे और हम देखेंगे उन कॉइन्स का एस्टिमेट वैल्यू क्या है और मैंने खुद वो कितने में कॉइन बाय किए हुए हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे हाथ में दस रुपये का कॉइन है, होमी बाबा वाला। तो आप देख सकते हैं दस रुपये की कॉइन की लिस्ट ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे बताया कौन कौन से दस रुपये के कॉइन बने। तो यहाँ पे होमी बाबा वाला कॉइन का आप देख सकते हैं लिखा हुआ three sixty six serial number. और ये कॉइन दोस्तों बायोमेट्रिक है, वेट इसका सेवन पॉइंट सेवेंटी वन ग्राम है और साइज़ ट्वेंटी सेवन एम एम है। और उस कॉइन को दोस्तों दो हज़ार दस में बना था ये कॉइन। और उस कॉइन को सिर्फ बॉम्बे मिंट और नोएडा मिंट ने बनाया था। और इस कॉइन का जो वैल्यू है एस्टिमेट वैल्यू ट्वेंटी रुपीज़ है। तो दोस्तों मैंने भी ये कॉइन एग्जीबिशन से ट्वेंटी रुपीज़ में ही लिया था। तो दोस्तों आप देख लीजिए आपका कौन सा कॉइन आपकी मिंट में है, कौन सी मिंट का आपका कॉइन है। तो इस कॉइन पे दोस्तों ये डायमंड इशू बना है, तो इस कॉइन को बॉम्बे मिंट ने बनाया है। तो नोएडा मिंट का अगर आपका बॉम्बे मिंट का तो यहाँ से आप टिक कर लीजिए। तो बॉम्बे मिंट का आपका था तो आपको नोएडा मिंट का चाहिए, तो आप नोएडा कॉइन का कॉइन ढूंढे, कलेक्शन करें उसका, तभी आपको एक कॉइन का जो होम आवा का जो कॉइन का सेट है कंप्लीट होगा। तो हो सकता है बहुत सारे दोस्तों को पता नहीं होगा कि ये कॉइन नोएडा मिंट ने बनाया है, हैदराबाद मिंट ने बनाया है। तो आपको पता चल गया कॉइन बॉम्बे मिंट और नोएडा मिंट ने ही बनाया है, तो आपको ईजी हो गया, पता चल गया कि कौन सा कॉइन कौन से मिंट ने भी बनाया है। कुछ कॉइन कुछ मिंट्स नहीं बनाती है। तो ये दूसरा कॉइन है दोस्तों sixty years of Indian parliament वाला। तो ये कॉइन दो हज़ार बारह में बना था। और दोस्तों इस कॉइन को Bombay mint, Calcutta mint, Hyderabad mint और नोएडा मिंट ने बनाया। उस कॉइन की एस्टिमेट वैल्यू ट्वेंटी रुपीज़ है।
उसके बाद दोस्तों ये वाला कॉइन है sixty years of coir board वाला। तो ये कॉइन 2014 में बना था। इस कॉइन को Bombay mint, Calcutta mint, Hyderabad mint, Noida mint ने बनाया था। इस कॉइन का वैल्यू फिफ्टीन रुपीज़ है और ये मैंने कॉइन दोस्तों ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था। तो मैंने पूरा जो कुछ कॉइन्स हैं उनके पास, तो उन्होंने ट्वेंटी रुपीज़ में दिए थे मेरे को, क्योंकि दोस्तों एग्जीबिशंस में जब आते डीलर्स आते तो उनका खर्चा बहुत होता है, स्टॉल लगाना होता है, आने जाने का खर्चा होता है, साथ में उनका एक फ्रेंड होता है या उनका हेल्पर होता है, तो उनको सबको पे करने पे करना होता है और उसका कमाई भी तो करनी होती है। अगर कमाएगी नहीं तो वो कैसा कोई काम करेगा। तो पाँच दस रुपये ऊपर नीचे चलता है। उसके बाद दोस्तों एक कॉइन है दस रुपये का, international day of the yoga वाला। तो ये कॉइन दोस्तों 2015 में बना था। इस कॉइन को दोस्तों बॉम्बे मिंट, कलकत्ता मिंट और नोएडा मिंट ने बनाया। तो इसका वैल्यू फिफ्टीन रुपीज़ यहाँ हमने बताया, और ये भी कॉइन मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था, क्योंकि एक ही स्टॉल में मेरे को सारे कॉइन मिल चुके थे। तो मैंने सोचा क्यों ना एक ही स्टॉल से सारे कॉइन ले ले, क्योंकि आगे पीछे पाँच रुपये के लिए कौन चक्कर लगाएगा, आगे पीछे करेगा मारा मारी, तो एक ही स्टॉल से ले लो तो अच्छा रहता है। तो ये भी दस रुपये का कॉइन है। तो दोस्तों एक कॉइन जो है आप देख सकते हैं B R A B R Ambedkar वाला। तो कॉइन दोस्तों ये 2015 में बना था। इस कॉइन को Bombay mint, Calcutta mint, Hyderabad mint और नोएडा मिंट ने बनाया। तो उसका value fifteen rupees, twenty rupees, fifteen rupees है। तो मैंने ये कॉइन भी ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था। उसके बाद ये स्वामी चिन्मय स्वामी वाला कॉइन है, तो देख दस रुपये का। तो ये कॉइन दोस्तों बना था 2015 में। इस कॉइन को Bombay mint, Calcutta mint, Hyderabad mint और नोएडा मिंट ने बनाया। तो ये भी मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था। अगर यही कॉइन मैं कुछ उनसे लॉट में लेता, पैकेट लेता, तो उस टाइम मुझे कॉइन रीजनेबल लगा देते, क्योंकि एक ही कॉइन कलेक्शन के लिए चाहिए, कोई बात नहीं, चलता है। उसके बाद दोस्तों ये भी दस रुपये का कॉइन है। तो दोस्तों ये लजपत राय वाला कॉइन है दस रुपये का, आप देख सकते हैं। नहीं, ये लजपत राय का नहीं, ये राधा कृष्ण वाला कॉइन है। तो ये कॉइन 2015 में बना था। इस कॉइन को Bombay mint, Calcutta mint, Hyderabad mint ने बनाया। तो इस कॉइन का वैल्यू फिफ्टीन रुपीज़ है बॉम्बे मिंट और हैदराबाद मिंट का, और कलकत्ता मिंट का फिफ्टी रुपीज़ है। तो इस कॉइन का जो मिंट मार्क है वो है डायमंड शेप है। तो ये कॉइन बॉम्बे मिंट ने बनाया, तो इसका वैल्यू फिफ्टीन रुपीज़ है और मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था। उसके बाद दोस्तों ये दस रुपये का कॉइन है साउथ अफ्रीका वाला। तो दोस्तों इस कॉइन को बॉम्बे मिंट ने बनाया था। तो ये कॉइन दोस्तों मैंने फिफ्टीन रुपीज़ में लिया है, ट्वेंटी रुपीज़ में लिया है। कोई वैल्यू हमने फिफ्टीन रुपीज़ यहाँ शो किया, आप देख सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों ये लाला लाजपत राय वाला कॉइन है दस रुपये का। दोस्तों ये कॉइन दोस्तों 2015 में बना था और इस कॉइन को दोस्तों बॉम्बे मिंट ने बनाया है। तो उसका वैल्यू भी दोस्तों फिफ्टीन रुपीज़ है यहाँ पे, पर मैंने ये कॉइन ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था। अगर बल्क में लेता तो मुझे रीज़नेबल प्राइस वो लगा देते। और उसका दोस्तों ये दस रुपये का कॉइन है, बनारस यूनिवर्सिटी वाला। ये कॉइन 2016 में बना था। तो इस कॉइन को दोस्तों बॉम्बे मिंट ने बनाया। इसका वैल्यू सेवेंटी फाइव रुपीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे। बट ये मैंने उस टाइम पर रीज़नेबल प्राइस पे दे दिया था उन्होंने को थर्टी रुपीज़ में, क्योंकि हो क्या होता है कि कभी कभी लॉट सस्ते आ जाते हैं डीलर्स को, तो रीज़नेबल प्राइस पे वो मिल जाता है। उसका ये नेशनल आर्काइव वाला कॉइन है ये ऑफ इंडिया का, दस रुपये का। तो ये कॉइन को दोस्तों बॉम्बे मिंट और हैदराबाद मिंट ने बनाया है। तो बॉम्बे मिंट का फिफ्टीन रुपीज़, हैदराबाद मिंट का थर्टी रुपीज़ है। ये हैदराबाद मिंट वाला कॉइन है तो ये इसका थर्टी रुपीज़ है। और दोस्तों ये कॉइन मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में लिया है। तो दोस्तों ये कुछ कॉइन्स का मेरा कलेक्शन है दस रुपये का, जो आपको मैंने दिखाया आपको आज। तो सारे यूएनसी कंडीशन में है। तो यूएनसी कंडीशन में कलेक्शन करने का मज़ा अपना ही होता है। तो कलेक्शन कैसा लगा मुझे वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, कॉमोडेटिव कॉइन्स की पीडीएफ फाइल चाहिए, तो आपको हम रीजनेबल प्राइस पे दे देंगे। तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिएगा, कमेंट करना कि हमें ये पीडीएफ फाइल चाहिए, तो हम आपको बता दूँगा क्या प्राइस आपको बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे मिल जाएगी, तो आपको हम दे देंगे। तो इससे आपको कलेक्शन करने में भी ईजी आएगा। जो न्यू कलेक्टर है, सेलर्स है, तो उनको भी पता नहीं होता कि कॉइन्स का क्या वैल्यू होता है, किस रेट में बाइंग सेलिंग करनी चाहिए। तो इसलिए हमने थोड़ी कॉमोडेटिव कॉइन ये फाइल तैयार करवाई है, तो जिससे कि उनको पता चले कि कॉइन्स का क्या वैल्यू है, हो सकता है एस्टिमेट वैल्यू पता चल जाता है कौन सा रेयर है कौन सा कॉमन है। और, और कलेक्शन करने में ईजी हो जाता है, कौन कौन सा कॉइन कौन से मिंट ने बनाया था उसकी भी नॉलेज हो जाती है। और दोस्तों मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं व्हाट्सएप पे प्राइस के बारे में कि इस कॉइन का क्या वैल्यू क्या वैल्यू है। तो मुझे थोड़ी दिक्कत बताने में दिक्कत आती है, क्योंकि एक साथ आज ही मेरे को एक पर्सन ने सीधा 150 इमेजेस भेज दी थी, वन एक बंदे ने 50 इमेज भेज दी थी। तो एक एक कॉइन का वैल्यू मैं नहीं बता पाऊँगा, क्योंकि मेरे को इतना टाइम नहीं होता है कि हर कॉइन का आपको एक वैल्यू बता पाऊँ। आज एक कॉइन का मेरे से वैल्यू पूछो वो मैं बता देता हूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर एक साथ आप फिफ्टी सिक्सटी हंड्रेड कॉइन्स के फ़ोटो भेज दोगे तो वो तो दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि मैं फ्री तो नहीं हूँ कि मैं आपको इतने सब कॉइन वैल्यू बता दूँगा। और इसलिए हमने पीडीएफ फाइल तैयार करवाई है, जिससे कि आप अपने कॉइन्स का वैल्यू घर बैठे आप खुद देख सकते हो। ये, ये तो मैंने इसका प्रिंट निकाला हुआ, बट आपको पीडीएफ फाइल फ़ोन में मिल जाएगी, तो आप फ़ोन में ओपन आप इजीली करें इसको। अगर आप प्रिंट निकालना चाहते तो प्रिंट निकाल लीजिए, नहीं तो आपके फ़ोन में तो रहेगी सेव।
और दोस्तों यूट्यूब में बहुत सारे लोग फेक वीडियोस बनाते हैं इन कॉइन्स का, इसका इतने लाख है, इतना लाख है, तो उनसे भी आप थोड़ा अलर्ट रहोगे। अगर इन सिक्कों, मेरे पास भी सिक्के हैं, तो अगर मैं भी बोलूँ मुझे भी सिक्के बेचने हैं लाखों में, क्या कोई ख़रीदेगा? कोई नहीं ख़रीदेगा। अगर आप कोई बोलूँ ये सिक्के कोई ख़रीदे मेरे से, नहीं खरीदोगे आप भी लाखों में, क्योंकि हमें पता है इन कॉइन्स का इतना वैल्यू नहीं है। बट कुछ लोग फेक फेक लोग होते हैं, फेक यूट्यूब पे यूट्यूबर्स होते हैं जो फेक वीडियोस बनाते हैं इन कॉइन्स की व्यूज़ लेने के लिए और यूट्यूब से पैसा कमाने के लिए, तो उस तरह के अभी भी कार्यक्रम कर रहे हैं। वो सारे चैनल से नाम नहीं लूँगा, बट आप उनसे अलर्ट रहे, तो आप लोग को बेवकूफ़ बना रहे हैं बहुत सारे लोगों को, और बहुत सारे लोग बेवकूफ़ बन भी जाते हैं ये सोच के कि इन कॉइन्स के वैल्यू लाखों में, तो लाखों तो मैं भी लखपति होता हूँ, मेरे भी सिक्के लाखों में बिक जाते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, उन लोगों से आप अलर्ट रहे। अगर आप कलेक्शन करना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं इस फील्ड में, तो रेयर चीज़ों को कलेक्शन करें, उसमें आपको बेनिफिट है। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं, अगर कलेक्शन करना चाहते हो तो तो इन कॉइन्स का इतना वैल्यू नहीं हो सकता है। चालीस पचास सालों का इन कॉइन्स का भी वैल्यू हो जाए, तो भी ऐसे बीस रुपये एक कॉइन का वैल्यू है, हो सकता है पचास साल के बीस साल का मतलब पचास रुपये या साठ रुपये हो जाए, तो तब की बात है। और दोस्तों जो जो लोग फेक वीडियोस बनाते हैं उन चक्कर में कुछ फेक कंपनियां भी बन गई जो कहते हैं कि हम सिक्के नोट खरीदते हैं, वो ऐसा कुछ भी नहीं करते, वो सिर्फ आपसे रजिस्ट्रेशन फ़ीस मांगते हैं पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये, और आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। वो बोलते हैं कि सिक्के इतने लाखों में हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता, सिर्फ उनकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस कमाने के चक्कर में आपको बेवकूफ़ बना देते हैं, और बहुत सारे लोग बेवकूफ़ बन भी जाते हैं, तो उनसे आप बच के रहिएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर होता तो मैं भी बेच के लखपति होता, क्योंकि कॉमन सर्कुलेशन कॉइन्स है दोस्तों, ये गवर्नमेंट सर्कुलेशन में निकालती है लीगल टेंडर के लिए, मतलब कि हम कुछ इन चीज़ों से खरीद सकते हैं। बट कुछ कलेक्टर्स होते हैं इन कॉइन्स का कलेक्शन करते हैं, बट वो ये थोड़ी है कि आपको एक कॉइन का एक एक लाख या दस दस हज़ार रुपये दे देगी, क्योंकि अगर एक डीलर अगर एक कॉइन को बीस रुपये में बेच रहा है तो क्यों कोई आपसे पचास हज़ार या एक लाख में खरीदेगा। तो वो कंपनियों की बात कर रहा हूँ, बहुत सारी फेक कंपनीज बन चुकी है जो कॉइन्स लेती नहीं है बट आपसे रजिस्ट्रेशन फ़ीस मांगती है। तो हम आपके घर में आके आपसे सिक्के ले गए या आपको बोलेगी हमें टिकट के पैसे दो, हम आपसे घर में आके आपसे ले लेंगे या यहाँ पे आके दो। तो बहुत सारे फ्रॉड हो रहे, स्कैम हो रहे हैं। अगर आपके पास हुआ है तो आप साइबर क्राइम में इन लोगों की रिपोर्ट कराओ, जिससे दोस्तों आपके पैसे भी आप वापस मिल जाएंगे और बाकी लोगों से जो ये फ्रॉड करने लगे वो भी लोग बच जाएंगे। और दोस्तों फॉरेन से भी बहुत सारे लोग फ्रॉड करने लगे इंडियन के साथ। वो सोचते हैं कि इंडियन इतने बेवकूफ़ हैं, इनको कुछ पता नहीं है। और मुझे भी एक साथ फ्रॉड होने वाला था, मेरे को भी एक फॉरेन और नंबर आया था व्हाट्सएप पे नाइजीरिया कंट्री का, तो वो फ़ोटो तो उसने लगाई थी अमेरिकन अमेरिकन पीपल की, बट मैं जब नंबर सर्च पिन कोड सर्च किया तो नाइजीरिया कंट्री का था। तो मुझे कह रहा था कि अगर आपके पास कॉइन है, मैं है, मैंने फ़ोटो भेजी उसको, तो कहते कहता <laughs> मुझे बोलते हैं कि कितने पैसे चाहिए, तो मैंने बोल दिया, ये कितना बोला था मैंने, नाइन हंड्रेड रुपीज़ बोला था इस सिल्वर कॉइन के लिए। तो वो मुझे कहता इस कॉइन के आपको हम देते हैं सेवनटीन लाख। कितने? मैंने बोला मेरे को नौ सौ रुपये चाहिए, तू मुझे सेवनटीन लाख क्यों देना चाहता है? तो वो समझ गया है कि मैं बेवकूफ़ नहीं बनने वाला हूँ। तो आप उन लोगों में बेवकूफ़ ना बने, तो क्योंकि वो दोस्तों बोलते हैं कि इतने पैसे बैंक चार्जेस लगेंगे, ये तो इतनी अमाउंट आपके अकाउंट में हम ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो वो भी आपके बेवकूफ़ बनाने का इनका एक जरिया बनाया हुआ उन्होंने। तो इस तरह के फेक लोगों से बचे, अवेयर रहे, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो PDF फाइल ले लीजिए आप, रीजनेबल प्राइस में मिल जाएगी। तो अगर आपको कोई बेवकूफ़ बनाए तो आप उनसे बच पाएंगे। जब तक आपको कॉइन्स की वैल्यू पता नहीं होगा तो आप बाय और सेल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप हमेशा खुश रहे, कलेक्शन करते रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।